तो गुड इवनिंग, कैसे हैं आप लोग? सच बताऊं, जितना मुझे स्ट्रेस ना ये STRESS TEST से नहीं हुआ उतना स्ट्रेस हो जाता है आप लोग के कमेंट से जो आप लोग लगातार मुझे करते गए, फोन लगाते गए। इनफैक्ट कल वीडियो मैंने बनाया था, इसके बावजूद लोगों का फोन आया, सर STRESS TEST हुआ है, मैं तो स्मॉल कैप से ना मैं शिफ्ट हो रहा हूं, मैं तो मिड कैप में करूंगा। कुछ लोगों ने कहा कि सर स्मॉल कैप से क्या करते हैं, पैसे निकाल लेते हैं। तो मैंने कहा वीडियो नहीं देखा। बोले सर वीडियो देखा लेकिन काफी कुछ समझ में नहीं आया। देखो आज की वीडियो में पूरी तरह दूध का दूध पानी का पानी होने वाला है, क्योंकि जो भी रिजल्ट आया SEBI की तरफ से, जितने सारे म्यूचुअल फंड है सबका डेटा प्रेजेंट करने वाला हूं। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, सबका फेवरेट भाई साहब एसबीआई में क्या हुआ, आपने निपॉन का तो बता दिया, क्वांट का बता दिया, एसबीआई ने क्या कहा, एसबीआई के साथ साथ बहुत सारे म्यूचुअल फंड ने क्या क्या उसमें इंक्लूड हो सकता है। मोतीलाल ओसवाल का भी है, एक्सिस बैंक का भी है, कैनरा रोबोको बैंक का भी है। ये सारे म्यूचुअल फंड का क्या रिजल्ट आया, और यस ये रिजल्ट आने के बाद क्या प्रॉब्लम हो सकती है आने वाले समय में, क्योंकि हर पंद्रह दिन में होगा, तो हम एज ए रिटेल इन्वेस्टर क्या करने वाले हैं, हमें क्या फायदा होगा, क्योंकि SEBI तो अपना काम कर रही है, हमारे लिए क्या होगा, इसका भी जवाब आज की वीडियो मिलने वाला है। तो सबका स्वागत करता हूं आज की वीडियो में। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो STRESS TEST है, सबसे पहले थोड़ा सा ओवरव्यू बता दूं, क्योंकि हो सकता है कुछ लोग नए होंगे, उनको डर लगा होगा ये थंबनेल देख के। देखो यार, सिंपल सी बात है, स्मॉल कैप में हम लगातार इन्वेस्ट कर रहे हैं, बहुत सारा पैसा डाल रहे हैं, तो SEBI को चिंता हो गई। SEBI मतलब हमारा जो ध्यान रखने वाली चीजें हैं, जो हमें देखती है कि भाई साहब हमारे साथ कुछ गड़बड़ ना हो जाए, तो वो SEBI को चिंता हो गई। SEBI ने बोला भाई साहब इतना ज्यादा क्यों इनफ्लो हो रहा है, ऐसा तो नहीं कि स्मॉल कैप स्टॉक्स में मैनिपुलेशन चल रहा हो फंड मैनेजर द्वारा, क्योंकि कल खुदा ना खास्ता अगर पैसे की हमें ज्यादा जरूरत पड़ी तो क्या स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड वाले सारे पैसे हमें लौटा देंगे, या अगर लौटा भी देंगे साहब तो कितने दिन में लौटाएंगे। ये सारा चीज SEBI को चिंता हुई। SEBI ने मीटिंग बैठाई, पंद्रह तारीख को इनकी मीटिंग हुई थी। मीटिंग में कल क्लियर पूछा गया सारे कंपनियों को बुला के कि साहब मुझे बताओ कि अगर हमें कल बहुत सारा पैसे की एक साथ जरूरत पड़ती है तो आप सारे शेयर्स अपने कितने दिन में बेचोगे। क्योंकि आपको पता है ना, मैं आपको हमेशा बताता रहता हूं कि म्यूचुअल फंड में हर एक म्यूचुअल फंड अपने सारे पैसे स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं, शेयर खरीदते हैं मार्केट से। अब म्यूचुअल फंड मैनेजर वो ये सारे काम करते हैं। अगर कभी अचानक हुआ कि साहब मुझे ना सारी सब लोगों को कि यार मुझे ना स्मॉल कैप से पूरे पैसे निकाल लेने हैं, कुछ क्राइसिस आ गया बहुत ज्यादा, तो कितने दिन में वापस करोगे, ये पूरा मामला था, लगातार चल रहा है इंटरनेट पे, आपको पता है। लेकिन मेरा मकसद है कि इस वीडियो के माध्यम से ना बहुत ही आसान भाषा में आपको पता चल जाए कि ये जो टेस्ट हुआ, STRESS TEST किया जा रहा है, हर पंद्रह दिन में होगा, तो आपके पास हर पंद्रह दिन में क्या मौका रहेगा। क्या स्मॉल कैप मिड कैप से थोड़ा बहुत अभी दूरियां बना लेना चाहिए कि अभी भी लगातार इन्वेस्ट करते रहना चाहिए, क्या स्विच कर लेना चाहिए, सबका जवाब मिलने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं निपॉन के बारे में। देखो सबका रिजल्ट आया, आप ध्यान से देखना, बहुत ही ध्यान समझना। मैं ना डिस्क्रिप्शन पे सारी कंपनियों का पूरा लेखा जोखा भी डाल दूंगा, ठीक है। हमारी टीम ने रिसर्च करके जो बनाया है। सबसे पहले क्वांट स्मॉल कैप के बारे में बात करेंगे। मैक्सिमम लोग यहां पैसा इन्वेस्ट करते हैं, तो भाई साहब सबसे ज्यादा रिस्क भी यहां रहेगा। तो क्वांट स्मॉल कैप का देखो सत्रह हजार करोड़ रुपए ऑलरेडी है। अगर कभी अचानक से ऐसी मंदी आई कि हमें पूरे पैसे एक साथ चाहिए पूरे भारतवर्ष लोगों को, तो भाई साहब स्मॉल कैप क्वांट वाले कितने दिन में पैसा वापस करेंगे? सर हमें 22 दिन का इंतजार करना पड़ेगा। सोचो 22 दिन हमें उनको समय देना है कि सर केवल आप 800 करोड़ रुपए हमें चाहिए। लेकिन यह प्रैक्टिकल पॉसिबल है क्या? मेरे ख्याल से प्रैक्टिकल पॉसिबल नहीं है। लेकिन लेकिन कंडीशन एक है, अगर ऐसा होता है तो आप हमें 22 दिन में पूरा पैसा नहीं दोगे, आप हमें 44 दिन में पूरा पैसा दोगे। तो क्वांट ने कहा भाई साहब मुझे एक महीने लग जाएंगे। तो क्वांट में जितने लोगों ने इन्वेस्ट किया है सर, रिस्की तो है, मैं सच बताऊं आपको, अगर कभी सिचुएशन ऐसी आती है तो देखो कुछ कहा नहीं जा सकता फ्यूचर में क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन एक हम सिचुएशन में चलते हैं कि अगर ऐसा होता है तो आपको सर एक महीने का इंतजार करना पड़ सकता है आपके पूरे पैसे को रिडेम्पशन करने में, आपके अकाउंट में आने में। तो स्मॉल कैप फंड में 44 दिन लग जाएंगे। अभी एक फंड और इसके बारे में बताने वाला हूं कि उसमें कितना वक्त लग जाएगा, क्योंकि वो देश का नंबर वन एयूएम है। तो, तो क्वांट के बारे में हमने बता दिया था कल। सेम निपॉन, निपॉन में छियालीस हजार करोड़ रुपए है, काफी लोग इन्वेस्ट किए हैं, तो यहां भी लगभग आपको सर चौवन दिन लग जाएंगे, चौवन दिन आपको लग जाएंगे। मैं बारी बारी से सारे फंड के बारे में बताऊंगा, टेंशन मत लेना आप लोग कि मेरा फंड कहां है, तो मैं सबके सामने अभी डिस्क्लोज भी कर दूंगा, पूरा पेज आपके सामने मेंशन कर दूंगा, क्योंकि more than sixty seventy small cap mutual funds हैं। और top top small cap fund ने क्या बोला है, टॉप पांच, टॉप फाइव मिड कैप ने क्या बोला है, इसके साथ इसके बारे में जानकारी देने वाला हूं, तो ध्यान से बने रहना वीडियो में। निपॉन स्मॉल कैप ने बोला चौवन दिन का टाइम लगेगा पूरा पैसा निकालने में। तो देखो यार, मैं हमेशा कहता हूं जहां रिस्क ज्यादा है वहां रिवॉर्ड भी ज्यादा है। निपॉन में आप लोग ज्यादा इन्वेस्ट कर रहे हो, मैं खुद इन्वेस्ट कर रहा हूं निपॉन में, तो हमें इस चीज का इंतजार, हमें इस चीज का वेट हमेशा करना पड़ सकता है अगर फ्यूचर में ऐसा होता है कि हमें पूरे पैसे निकालने पड़े। चलो ये दोनों फंड के बारे में हमने देख लिया, अब तीसरे फंड के बारे में देखते हैं। अब तीसरा काफी लोगों ने इसमें इन्वेस्ट किया है, वो हमारा हो गया है HDFC small cap fund. HDFC ने कहा कि साहब हमें लगभग चौरासी दिन चाहिए। कितना दिन चाहिए? चौरासी दिन चाहिए पूरा पैसा निकाल के कस्टमर्स को देना, पब्लिक को देना। तो HDFC Small Cap लगभग 28,000 करोड़ का उनका एयूएम है। तो उन्होंने बोला कि साहब हमें 42 दिन तो केवल, अगर आपको पैसे चाहिए तो हम थोड़े थोड़े पैसे हम कर देंगे, है ना, ऐसी बात नहीं है, लेकिन 42 दिन में लगभग 50% और 84 दिन में पूरा। तो एचडीएफसी का हमने कर लिया है। HDFC Small Cap के बाद HDFC mid cap वालों ने क्या बोला, जिन देखो मैक्सिमम लोगों का पैसा जो लोग वन टाइम इन्वेस्टमेंट करते हैं, I understand HDFC mid cap में होगा, तो बड़ा इंटरेस्टिंग है ये कि 23 दिन लग जाते हैं, 23 दिन आपको लग जाएंगे लगभग 30,000 करोड़ वापस आने में। तो 30,000, क्योंकि इन लोगों को शेयर देखो, हम नॉर्मल क्या होता है कि हम जब शेयर खरीदते हैं तो हमारे लिए बहुत इजी होता है कि हम तुरंत बाई बटन दबा दिए, तुरंत सेल कर दिए, तुरंत खटाक से हमारे डीमैट अकाउंट में पैसा आ जाता है। अब तो ऐसा सिस्टम आने वाला है कि आपको उसी दिन सेटलमेंट हो जाएगा सर, आपको जिस दिन आपने शेयर बेचा उसी दिन आपके अकाउंट में पैसा आ जाएगा। अब ऐसा सिस्टम भी आने वाला है, पास भी हो गया है ये चीज। तो HDFC mid cap 23 दिन लगेगा इनको लगभग 50%, मतलब 30,000 करोड़ पैसा उसको मिलने में कितना लगेगा, लगभग 23 दिन लगेगा। अब फ्रैंकलिन की बात करें, काफी लोगों ने फ्रैंकलिन इन्वेस्ट किया है, तो फ्रैंकलिन MUTUAL FUND की बात करें तो फ्रैंकलिन MUTUAL FUND को क्या लगेगा, लगभग लग जाएगा सर 12 दिन लग जाएगा इनका 50% अमाउंट वापस आने में। फ्रैंकलिन हमने बात कर लिया। नेक्स्ट ये, ये MUTUAL FUND में काफी लोगों ने इन्वेस्ट किया होगा। कैनरा रोबोको स्मॉल कैप बात करेंगे, कैनरा रोबोको स्मॉल कैप फंड में 13 दिन लग जाएंगे। तो चलो ये थोड़ा सा बहुत अच्छी बात है कि जिन लोगों ने, अ, कैनरा रोबोको स्मॉल कैप फंड में इन्वेस्ट किया है उनको केवल 13 दिन के अंदर 50% एटलीस्ट 5000 करोड़ रुपए के शेयर्स बेच के वापस कर सकते हैं। तो केवल 50% लगेगा, मतलब देखा जाए 13 दिन का लगेगा। वही मोतीलाल ओसवाल की बात करें, जो मोतीलाल ओसवाल का मिड कैप काफी लोगों ने इन्वेस्ट किया है, तो मोतीलाल ओसवाल में केवल 3 दिन लगेंगे, जो बहुत रिलीफ की बात है। बताने वाला हूं कि नंबर 1 इसमें से कौन है, लेकिन देखो मोतीलाल इसमें से बहुत शानदार लग रहा है क्योंकि इनका ईएम साइज भी कम है। अच्छा, कुछ कंपनियों का ईएम साइज भी बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा पैसे उसमें है, लेकिन उनको भी समय चाहिए in order to, uh, in order to sell their share, ठीक है। अब कुछ इंपॉर्टेंट और चीजें हैं और कंपनी टाटा स्मॉल कैप की बात करूंगा। काफी लोगों ने टाटा स्मॉल कैप फंड में इन्वेस्ट किया है, 35 दिन लगेंगे साहब इनको 50% अमाउंट होने में लगभग, लेकिन इनको 70 दिन लग जाएंगे सर, 70 दिन लग जाएंगे इनको ये 6289 करोड़ रुपए को रिडेम्पशन करने में। तो टाटा स्मॉल कैप फंड थोड़ा समय ज्यादा लग रहा है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो मैं आपको बताने वाला हूं वो है हमारा SBI Small Cap Fund. SBI Small Cap Fund आप देख सकते हो कि सर सबसे ज्यादा इनको समय चाहिए, क्योंकि सबसे ज्यादा मैक्सिमम लोगों ने पैसे इन्वेस्ट किए हैं, तो उनको इनका कहना है कि सर मुझे तो 120 दिन चाहिए पूरे, 60 दिन तो केवल लगेगा इसका हाफ अमाउंट आपको देने में, तो साहब मुझे तो आपको ज्यादा समय देना होगा। तो एसबीआई वालों को सबसे ज्यादा समय दिया गया है, ठीक है। लेकिन SEBI ने यह भी कहा है कि सर आप अपना जो टाइम है इसको कम से कम करने की कोशिश करो। इससे क्या फायदा होगा कि म्यूचुअल फंड मैनेजर ऐसे स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकेंगे जहां इजी पैसा इनको मिल जाए। अब यह फायदा हम लोग को होगा। काफी लोग कह रहे हैं, कमेंट सेक्शन में कह रहे थे कि सर SEBI ने गलत किया। देखो, अगर म्यूचुअल फंड मैनेजर कोई स्टॉक के साथ मैनिपुलेशन करते हैं, हमें नहीं पता चलेगा, हमें तो रिटर्न से मतलब है। लेकिन ये आज ये टाइमलाइन बांध दी गई है कि अगर कल हमें पैसे की जरूरत पड़ती है साहब, तो आपको ये शेयर तुरंत बेच के हमें वापस करने होंगे। तो ये लोग अब बड़े ध्यान से शेयर चुनेंगे, क्योंकि अभी तक क्या रहता था ना, देखो स्मॉल कैप में मोर देन 250 कंपनियों के साथ इनका होता था, जिनका रैंक 250 से ऊपर होता है, कोई भी स्टॉक पिक कर लेते थे लोग। अब बड़े ध्यान से ऐसे शेयर्स पिक करेंगे जहां जल्दी बेच सकें, समझ गए ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट SEBI का रूल है और जो मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि अभी तक क्या होता, होता था भाई कोई भी शेयर खरीद लो, है ना। म्यूचुअल फंड मैनेजर क्या होते थे, कोई भी शेयर खरीद लेते तो ऑपरेटर्स गेम करते थे वहां। अब क्या होगा, बहुत ध्यान से खरीदेंगे वो चीज, ये बड़ा प्लस पॉइंट है। तो आदित्य बिरला, इसका मैंने बता दिया। सन लाइफ, ये इंपॉर्टेंट था यार, एसबीआई का लगभग इनको 120 दिन लगेंगे, बहुत ही ध्यान से काम करेंगे। आदित्य बिरला सन लाइफ का अच्छी बात है, केवल 10 दिन लगेंगे इनको 50% अमाउंट करने में। एक्सिस का भी लगेगा 12 दिन। तो मैं आपको स्क्रीनशॉट सामने दिखाना चाह रहा हूं, क्योंकि ये हमारी टीम का एक रिसर्च रहा है और हमें रिसर्च करके एक चीज देखा कि देखो यार, जब टोटल अमाउंट रिडम्पशन की बारी आएगी तो कौन से टॉप स्मॉल कैप और टॉप मिड कैप जो फंड्स रहेंगे वो आपको रिडेम्पशन में जल्दी करेंगे। सबसे पहले बात करने वाला हूं आपके सामने, ये मैं स्क्रीन आपके, आपके स्क्रीन में सब दिखा दूंगा आपके। देखो आप देख सकते हो the five largest small cap fund, largest Nippon की बात करें, एचडीएफसी की बात करें, एसबीआई की बात करें, एक्सिस की बात करें, क्वांट की बात करें, तो आप देख सकते हो सबसे ज्यादा एयूएम किसका है, निपॉन का है। आप देख सकते हैं निपॉन में छियालीस हजार करोड़ इनको 27 दिन लग रहे हैं सर 50% करने में। एचडीएफसी को 42 दिन लग रहे हैं, SBI Small Cap को 60 दिन लग रहे हैं, एक्सिस को 28 दिन लग रहे हैं, क्वांट को 22 दिन लग रहे हैं। तो सबसे ज्यादा टाइम आप देख सकते हो कि सबसे ज्यादा टाइम यहां SBI Small Cap को लग रहा है, क्योंकि इनका एयूएम साइज उतना ज्यादा नहीं है। लेकिन अच्छी बात क्या है, निपॉन का एयूएम साइज बहुत ज्यादा है, लेकिन इनको केवल लग रहे हैं 27 दिन अपना 50% शेयर बेच के पैसा वापस हम कस्टमर को देने का। तो ये सारा लार्जेस्ट स्मॉल कैप हो गया। अगर मिड कैप की बात करें तो HDFC mid cap भी है, कोटक है, एक्सिस है, निपॉन है, एसबीआई मैग्नम है। यहां भी सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा समय लग रहा है, किसको लग रहा है, कोटक इमर्जिंग इक्विटी फंड को सबसे ज्यादा लग रहा है। एचडीएफसी अगेन केवल 23 दिन लग रहा है एचडीएफसी को, क्योंकि एचडीएफसी के पास ज्यादा एयूएम है लेकिन इनको बहुत कम समय लग रहा है। तो हम यहां देख सकते हैं कि निपॉन और एचडीएफसी अमंग द टॉप जो जल्दी पैसा रिडेम्पशन करके हम हमें वापस करने वाले हैं। तो ये बड़ा प्लस पॉइंट है, क्योंकि हम लोग भी ना बिलीव ऐसे फंड से बहुत करते हैं।
तो अच्छी बात है कि इनके पास समय ज्यादा ना लेके हमें जल्दी पैसा लेने का, जल्दी पैसा वापस करने का पूरा प्रयास करेंगे लोग, जो हमारे लिए बहुत प्लस पॉइंट पर है। अब हम रिटेल इन्वेस्टर था, ये सब तो SEBI का खेला हो रहा है, अब हमें क्या फायदा होने वाला है, ये खेला में हमें क्या फायदा होगा, ये चीज मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट है, एज ए रिटेल इन्वेस्टर ये खेला सर हर पंद्रह दिन में होगा। देखो हर पंद्रह दिन में होगा, और अगर हर पंद्रह दिन हो रहा है तो हमारे पास एक मौका रहेगा। अब आप समझ सकते हो कि मौके पे चौका कैसे मारा जाता है, आपको पता है। कल मौका था, मैंने काफी वीडियो में बता दिया था कि मौका आने वाला है, मौका आया, काफी लोगों ने पैसे बनाए, अच्छी बात है। तो ये खेला पंद्रह दिन में होने वाला है, तो आप समझ सकते हो कि मौका क्या होगा। सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप शिफ्ट मत करना। सबसे पहला पॉइंट मैं ही बोलूंगा, एक मौका रहेगा आपके पास एज ए लमसम करने का, अगेन एज ए मौका रहेगा लमसम करने का। एंड सेकंड चीज सबसे इंपॉर्टेंट है सर, बहुत सारे कमेंट आए, लोगों के फोन आए, प्लीज शिफ्ट मत करना। आप स्मॉल कैप में बने हो, स्मॉल कैप में इन्वेस्ट कर रहे हो, लगातार कंटिन्यू करते रहो। मिड कैप में कर रहे हो, कंटिन्यू मिड कैप में करते रहो, आपको शिफ्ट नहीं होना है। शिफ्ट हो गए तो आपने जो टारगेट सेट किया है ना सर कि मिड कैप में आफ्टर सो मेनी टाइम इतना अमाउंट मुझे मिल सकता है, ये रेट ऑफ इंटरेस्ट का हमने प्लान बनाया है, तो वो आपका जो टारगेट है वो टारगेट कंप्लीट नहीं हो सकता है। इसीलिए आप अगर स्मॉल कैप ले रखा है, आपने अगर फाइव इयर्स का टारगेट रखा है, टेन इयर्स का टारगेट रखा है, फिफ्टीन का टारगेट रखा है, सर कंटिन्यू करते रहो। इसमें टेंशन नहीं लेने का कि भाई साहब मैं शिफ्ट करूं, ये खेल चलता रहेगा, आप अपना काम करते रहो। द मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज। और थर्ड जो है, लंबे समय तक इन्वेस्टेड रहो। मैं हमेशा कहता हूं हर वीडियो में, भाई साहब घर घर एसआईपी का जो सपना है कैसे करेंगे पूरा, ऐसे तो करेंगे, ये रुकावटें आती रहेंगी, ये टेंशन होते रहेंगे। मेरे पास कमेंट आए, आज फोन आया, मैंने फोन कट कर दिया, बिजी था मैं, तो मैसेज आया सर जल्दी रिप्लाई करना नहीं तो मैं तो कोमा में चला जाऊंगा। <laughs> तो भाई साहब ऐसे मत करो, आप इतना टेंशन मत लो। टेंशन लेने का काम हमारा है और हम वो टेंशन रिलीज करके आपको वीडियो इसी के माध्यम से बता रहे हैं। पूरा डेटा आपके सामने मैंने प्रेजेंट कर दिया, इससे कुछ नहीं होने वाला। इनका काम है, हमारे लिए लड़ रहे हैं, लड़ने दो इनको, आप अपना काम करते रहो। क्योंकि मुझे क्या चाहिए आपसे ना सर, मुझे आपसे यही चाहिए, स्माइल चाहिए जो लगातार आप करते रहो, प्यारे प्यारे कमेंट करते रहो, और टेंशन नहीं लेने का, ये सब चीज चलती रहेंगी मार्केट में। बाकी कुछ अपडेट होगा डेफिनेटली मैं आपको बताऊंगा, लेकिन मौका की तलाश में हमेशा रहना। हर पंद्रह दिन बाद ऐसा मौका आएगा जो लगातार आपको देगा कि भाई साहब लमसम इन्वेस्ट कर सकते हो, राइट। बाकी कुछ भी हो अपने चैनल में प्लीज प्यार देते रहना कमेंट सेक्शन में। तबीयत खराब हुई लेकिन क्या करें, एनर्जी ऐसी आप लोग देते खुद हो कि मैं रोक नहीं पाता कि आपके सामने अपडेट देने का। सो, लगातार वीडियो बने रहना, कुछ भी हो प्लीज कमेंट सेक्शन में मेंशन करना। Instagram फॉलो कर लो क्योंकि उसमें रेगुलर अपडेट्स STOCK MARKET का रहता है। नए चैनल STOCK MARKET का है, जो लोग STOCK MARKET सीखना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाला है। बहुत ही बेसिक से मैंने फंडामेंटल स्टार्ट किया है सिखाना, प्लीज बने रहना और उसमें पैसा बनाना, राइट। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।